नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में गुड़हल से आपके बालों का इलाज बताने वाले हैं कि आप कैसे गुड़हल का इस्तेमाल कर अपने बाल को बचा सकते हैं। दोस्तों, गुड़हल के फूल में ऐसे तत्व होते हैं जिनका इस्तेमाल खाने पीने और औषधियों के रूप में किया जाता है। दोस्तों, इसका प्रयोग दवाई बनाने में भी किया जाता है। दोस्तों, गुड़हल में vitamin C, iron, potassium, fibres भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। यह बालों की कई बीमारियों से निजात पाने में मददगार होते हैं क्योंकि इनकी पत्तियों से बहुत ही ज़्यादा हमें फ़ायदा होता है। दोस्तों, गुड़हल की पत्तियों और फूलों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा तरीकों में किया जाता है, जैसे आप फेस पैक, तेल आदि इन सब चीज़ों से ही बनते हैं जो बहुत ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद होते हैं। जी हाँ दोस्तों, विस्तार से जान लेते हैं क्या है गुड़हल के उपाय और इनका आपको कैसे इस्तेमाल करना है। गुड़हल के फूलों से सौम्य शैम्पू बनाकर बालों को साफ करें। गुड़हल के ताजे फूलों को पीसकर लगाने से बालों का रंग सुंदर हो जाता है। एक मुट्ठी गुड़हल की पत्तियां व फूलों को 100 ग्राम मिलीमीटर नारियल के तेल से उबालकर ठंडा करें, फिर इसे सर की मालिश करें। बाल गिरने की समस्या दूर हो जाएगी और बाल तेजी से बढ़ने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, गुड़हल की पत्तियों को मेहंदी व नींबू के रस में मिलाकर लगाने से आपके बाल झड़ते नहीं हैं और ये एक प्राकृतिक कंडीशनर का काम करता है। साथ ही इसके प्रयोग से डैंड्रफ भी नहीं होता। 10 ग्राम गुड़हल की पत्तियों को पीसकर इसमें एक अंडा मिलाएं। इस मिश्रण को बालों की जड़ों से सिरे तक लगाएं। एक प्रयोग से ही ये आपके बाल खिल उठेंगे। दोस्तों, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप इस प्रयोग को त्याग सकते हैं। बालों को लंबा करने के लिए गुड़हल की पत्तियों को आंवला पाउडर व थोड़ा सा पानी डालकर पीस लें। इस पेस्ट को बालों की जड़ों में लगाएं। इसके बाद आपके बाल झड़ने की समस्या कम हो जाएगी, यहाँ तक कि आपके बाल गिरने की समस्याओं का अंत हो जाएगा। चावल के माद में गुड़हल के फूलों का रस मिलाकर लगाने से दो मुँहे बालों का निजात हो जाता है। मेहंदी के साथ गुड़हल की पत्तियों को पीसकर लगाएं। मेहंदी का रंग अच्छा आएगा तथा मेहंदी के साथ साथ आपकी ड्राइनेस भी कम हो जाएगी। गुड़हल के फूलों में आयरन, विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। गुड़हल के फूलों से तैयार तेल को स्कैल्प पर लगाएं, इससे खुजली व लालिमा को राहत मिलेगी। गुड़हल की कुछ पत्तियों को पीस लें, इसमें आधा कटोरा दही मिलाएं। एक मिश्र को बालों की जड़ों पर हल्के हाथों पर लगाएं। एक घंटे के बाद सामान्य पानी से धो लें। इससे बाल नरम और मुलायम बनेंगे। इसके बाद बालों में गुड़हल का तेल लगाएं और नहाते समय शैम्पू से धो लें। इससे आपके बाल काले चमत्कार रहते हैं। इस प्रक्रिया को आप हफ्ते में एक से दो बार जरूर करें। ताजे गुड़हल के फूलों की पत्तियों का रस निकालकर बराबर मात्रा में नारियल का तेल या तिल का तेल या जैतून के तेल में पका लें। ठंडा होने पर इस मिश्रण को शीशे में भर लें।
इस तेल को आपने अपनी उंगलियों से जड़ों में मालिश करनी है। कुछ दिनों में बालों की चमक वापस आने लगेगी और आपके बाल बड़े मुलायम और सॉफ्ट हो जाएंगे। मेथी के दानों को रात भर भिगो दें। सुबह गुड़हल की ताजी पत्तियों के साथ उसे पीस लें और उसमें थोड़ी सी छाछ मिलाएं। इस मिश्रण को तैयार कर स्कैल्प पर लगाएं और एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। दोस्तों, एक घंटे बाद आपको सामान्य पानी से सर धोना है। इससे आपकी रूखी सूखी त्वचा में निजात मिलेगा और त्वचा मुलायम हो जाएगी। दोस्तों, इससे डैंड्रफ भी बहुत जल्द खत्म होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों, आपने देखा गुड़हल के कितने फायदे हैं। आप इनका इस्तेमाल कर अपने बालों को सुरक्षित रख सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।